भाईया कि अब आपको बता देते हैं पड़े लिखे लोग और हाई करोर एस्टुडेंट जो रेलवे का फ़र्म भरता है रेलवे का फ़र्म भरता है जिसमें पाँच पाँच सो रुपे सरकार लेती है इस तरह से टोटल बारह दसमलव पाँच अरब होता है रुपिया यान पाँच रुपे साइंकरा महिना का बयाद चलता है तीन रुपे माल लेते हैं कि मोटा रकम है तो तीन रुपे और तीन रुपे से हमने निकाला तीन परसेंट से महिना का चुकि महिना में बयाद चलता है गाउ में तो इस तरह से बारह महिना में बारह तीच परसेंट और ये सारहे 12 अरव का जो ब्याज हुआ वो 9 अरव हुआ दो साल आप लटका दिये रेलवे वाला फरम अरवा के लरिका सब को 5500 रुपया लेके अब आप कहिएगा कि एक्जाम के बाद हम पैसा लुटा देते हैं लेकिन बात यहां यह है कि पैसा तो आप लुटा दीजेग लेकिन दूस साल में आपने बिजनेस कर लिया है 9 अरव का वह यह बहूत होता है 9 अरव कोई सथारन बात नहीं है अब देख लिजिए आप कहेंगे कि इतना बकर बकर कर रहे बाई गड़ी बाद भी है जब मेरे काउंट में केवल एक लाख टेई सजार रुपया था ना त साइनटीस्ट लोग जब इस पर रिसर्च करेंगे वैक्सिन पर तो खर्च परेगा खर्च लगेगा तो आदमी किसी किसी के पास जो और था 1 रुपया 1 ग्यार रुपया 100 रुपया 50 रुपया 1 करोड 500 करोड एक हजार करोड लोगों ने योगदान दिया जिन से जो हो सका पूरा देश आपके साथ ख़ड़ा था, आपके साथ ख़ड़ा था, और याद रखिएगा, कि ये युवा बिरोजगार रहेगा, ता आपके बिरुद्ध ख़ड़ा होगा, भाईया तक था पलट जाएगा, इस बात पक्का सुन लीजिए, काहें कि आज हम दिल से बात करें, दिल से बात किये थे, तब न मदद किये थे, अब देख लिजिए, तीस मार्च को मैंने योगदान दिया था, एक करूर पे, हम राता पागल पन चरहल था, हम तो अपन गल्ती का पस्चाता पी जुत्ता से मार के करते हैं, लेकिन याद रखिएगा, कि जुत्ता उस नेता क भी पड़ेगा, जुन बोट मागने आएगा हमारे हाँ, याद रखिएगा, ये पूरे देश, पूरा देश में अबबलाल होने वाला है, अगर सही टाइम से एक्जाम नहीं लिजेगा, युवाओं को रोजगार नहीं मिलेगा, तब आपके मन की बात नहीं होगी हमेशा, ये जनता के भी मन की बात होनी चाहिए, यहाँ पर आप नहीं आपको पता चले तो जिन लोगों को बुरा लगता होगा, सर्च कर लिजेगा, परधान मंतिरी राहत को इसमें एक लाख रुपे का योगदान दिया, मैत मस्ती लिखेगा, ये लाइन लिखेगा, मैत मस्ती ल बच्चा के पैसा दिया हुए, जो हम पढ़ाते है न, वीडियो देखता है न, भीव होता है, उसे पैसा आता है, उसे पैसा हम आपको दिये थे, पाप लगेगा, ना तो तनी ध्यान दिजी यहाँ पर, ये देखिए, कहते है कथी, कि अस्थानिये खिलाउने बनाकर आत्म निर्भर भारत बनाई है, खिलाउना तो हम बनाल है, जैसे मन होता है, आप खेल रहे हैं, जो आप का रहा है, लोग वही कर रहा है, अब हम कुन खिलाउना बने, खिलाउना तो जंता बन चुका है आप लोगों का, यह हमारे मोदी जी थे, आई हमारे नितीस बाभू है, इ एक्जाम दे के लड़ी का फसल है कि अगर नितिस जी नहीं आते है तब फिर आगे रिजल्ट नहीं आएगा कोई न कोई बवाल चुकि बिहार में कोई एक्जाम जो है ये नहीं कि साप सुथरा से हो आप देख रहे हैं बिहार ससी का एक्जाम कितना साल में हुआ है आदमी ब देने डिजल्ट आते तके बूर आजाएगा अब कुकि बिहार में एक्जाम ही होता है तो यह क्या होगा कि रिजल्ट होगा चुनाओ के बाद मजबूरन फिर नितीस कुमार जी को चुनेगे सिक्षत के बाहा लिया जाएगा बिहार पुलिस के बाहा लिया जाएगा सारे बाहा लिया दरोगर सब के बाहा लियाएगा इक अब होगा चुनाओ के टाइम में भाईया तो नितीस जी का ज 30,000 करो रूपय आपने बिहार में नलजल पर खर्चा कर दिया आज आपको असलियत हम दिखाते हैं इस वीडियो में देखिएगा आप लोग जरूर आई वीडियो को इतना सेर करिएगा कि मुखमंत्री से लेकर परदान मंत्री तक पहुंचना चाहिए बिल्कुल पहुंचना चाहिए कि जहां से हम हैं वहां की स्थिती आपको दिखाते थे कि नलजल का स्थिती क्या है बेरोजगारी तो भईया आपने ऐसी पहुंचा दिया है यहां पर कि लोग अब कुछ करने लाइक नहीं है आप अगर आत्म निरभरे बनाना था खिलाओना बनाना ही था इक कहला पर हवारा है शुरूए से खिलाओने बन बाते कहला इप पाच-पाच सरु उपईया लेके फोरम बरवा लिए आप दूस साल में नौ औरब आप ब्याज कमा लिए परभु छमा कीजिए परभु इस पर कोई उपाय कीजिए वरना आपकी तक्ता पलट जाएगी और सारे बिद्यार्थी जितने भी छात रहे मैं आप सब से अपील करता हूँ इस वीडियो को सेर करिए जितना ज़्यादा सेर हो और सारे एडुकेशन चैनल वाले जितने भी है चुकि आपके मिडिया नहीं दिखाएगा बिद्यार्थी का दर्द कोई नहीं समझ पा रहा है वही चीज दिखाएगा जो सरकार चाहती है हमारे सारे भाई बंदू जितने भी वाई-फाई अस्टड़ी एगिजामपूर है अभिनव सर्मा है राकेश यादव सर है जितने भी लोग है जो भी वीडियो बना रहा है बहुत अच्छा कर रहे है सभी को हाथ जोड़कर तय दिल से मैं धन्यवाद देना चाहूं क्योंकि ये विद्यार्थी इस विद्यार्थी जो बिरोजगार है उसी के बज़ा से हमारा रोजगार है यही वाप सच्चाई है और इसी लिए हम इनके लिए लड़ेंगे चाहे जो हो जाए धरना परदर्शन होगा पूरे देश में धरना परदर्शन होगा और जहां ये अरहाई करोर अरहाई करोर विद्यार्थी सरक पर उतर गया तो सुन लिजिए ये बिहार से लेकर दिल्ली तक हीलेगा इस बात निश्चित है एक साथ हम है सब के साथ है सारे छात्रांदोलाल करने के लिए तैयार रहिए SSE time से exam नहीं लेती है एक तो आप vacancy ही कम निकालते हैं आप vacancy कम निकालते हैं तो जो निकालते हो वो करत कम से कम एक्जाम ले लिजिए, सही से रिजल्ट ले लिजिए, सही से रिजल्ट दीजिए और एक्जाम सही से ले लिजिए, टाइम से ले लिजिए, एक सिडूल बना दीजिए, जैसे मैट्रिक का एक्जाम होता है, ट्वेर्ट का एक्जाम होता है कि इस महीने में होगा, इस महीने में रिजल्ट होगा, उसी तरह SSC का भी एक्जाम होना चाहिए, रेलवे का भी एक्जाम होना चाहिए, आपको जितने सीट पर लेना है, लेकिन इसका एक टाइम फिक्स होना चाहिए, कि इतने इस महीने में एक्जाम होगा, इस महीने में रि खरीब के बच्चा जाता है कम से कम एकरा साथ यतना आमने आयना कीजिए इतना आपका घरा भर चुका है मैंने अपने सर पर जुता माला है अगर बोट मांगने मेरे अरिया में यह यह हम जुता मारेंगे आप लोग को इबात पक्ता कह देते हैं आई वीडियो सेयर होना चाह और सब लोग पहुंचाईए सब लोग वीडियो बनाईए जितने भी एडूकेशन से जुड़े हुए हैं क्योंकि कोई मीडिया वाल आपको दिखाने वाला यह नहीं है और बस यही बात कहना चाहेंगे और जल्दी आग के तरह इस वीडियो को फैलाईए अज्यादा बोलेंगे बिरोजगारी यतना बढ़ गया है यतना बढ़ गया कि आप सब कुछ समझे रहे हैं